हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं Saurabh Magnet Brains Hindi medium पर आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त चल रही होगी क्लास टेंथ की तैयारी। और जैसा कि आपको पीछे स्क्रीन पे दिख रहा है कि आज से अपना नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है quadratic equation, यानी कि द्विघात समीकरण स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें आज हम देख रहे होंगे पाठ परिचय, मतलब कि द्विघात समीकरण में कौन-कौन से टॉपिक हैं, टॉपिक्स में क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या जानना आपके लिए जरूरी होगा, ये सारी बात होंगी आज की क्लास में। तो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए, जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, जहां हिंदी मीडियम विद्यार्थियों को मिलती है छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक की सारी क्लासेज, और वहीं इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स को मिलती हैं केजी टू ट्वेल्थ सारी क्लासेज, वो भी वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको किसी भी तरह का कोई भी पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। ये सारी क्लासेज यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, उनको देखिए, उनका लाभ उठाइए, उनसे बहुत बढ़िया पढ़ाई कीजिए आप। इसके साथ ही और बेहतरीन तैयारी के लिए, बेहतरीन मार्क्स पाने के लिए एग्जाम में आप ग्रैब कर सकते हैं ई नोट्स और ई बुक्स को, जो बेहतरीन शिक्षकों के माध्यम से बनाया गया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जल्दी से जाइए, लिंक देर किस बात की, लिंक पे क्लिक कीजिए, ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब कीजिए। आइए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं पाठ परिचय और देखते हैं कि द्विघात समीकरण में कौन-कौन से टॉपिक हैं, क्या-क्या बातें करने वाले हैं हम लोग। सबसे पहला टॉपिक आपका वही है जो चैप्टर का नाम है, मतलब कि द्विघात समीकरण। इसमें हम लोग देखेंगे कि द्विघात समीकरण होता क्या है। ये तो आपको पता है, मुझे पता है कि आप सभी को पता है कि द्विघात समीकरण का मानक रूप सर ये होता है, मतलब इस रूप में अगर कुछ भी लिखा है तो हम उसको द्विघात समीकरण का नाम दे सकते हैं। मतलब ये जो समीकरण मैंने लिख दिया, आप इसको बोल सकते हैं कि ये क्या है, एक द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण में ये तो देख ही रहे होंगे, साथ साथ में हम देखेंगे कि कोई भी इक्वेशन आपको दी हुई होगी, जैसे कि x धन तीन का वर्ग बराबर x धन पाँच, ऐसे करके आपको कोई भी समीकरण दी होगी, आपको चेक करना होगा कि दी हुई समीकरण द्विघात समीकरण है या नहीं है। तो ये सारी बातें हम कर रहे होंगे सबसे पहले टॉपिक, मतलब कि द्विघात समीकरण में। इसके बाद हम देखेंगे कि द्विघात समीकरण का हल कैसे करते हैं, उसके मूल कैसे निकालते हैं। एक बात मुझे जल्दी से कमेंट में बताना कि द्विघात समीकरण में मूलों की संख्या कितनी होती है, मतलब कि द्विघात समीकरण के कितने हल हो सकते हैं, ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बाकी तो मैं बताऊंगा ही जब ये टॉपिक आपको कराऊंगा। तो हम देख रहे होंगे द्विघात समीकरण का हल गुणनखंडों के माध्यम से कैसे करते हैं। क्या आपको नाइन्थ क्लास में याद करो द्विघात बहुपदों का गुणनखंड पढ़ा था आपने वहां पे, है ना? बस वही है, कुछ अलग नहीं है, कुछ नया नहीं है, बस वही है। मतलब कि यहां भी हम मध्य पद को विभक्त करके, मतलब मिडिल टर्म स्प्लिट का यूज करके जैसे बताया था ना यहाँ पे बीच वाले पद को तोड़ना है फिर जोड़ना है, वो वाली बात। तो यहाँ पर हम इसका गुणनखंड करेंगे और उससे हम क्या करेंगे, x का मान निकालेंगे, मतलब कि इस समीकरण का हल निकालेंगे। तो ये तो यहाँ पे देखेंगे, साथ ही साथ हम श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला देखेंगे। श्रीधराचार्य के बारे में मैं बताऊंगा जब ये टॉपिक हम कर रहे होंगे। इंडियन मैथमेटिशियन है श्रीधराचार्य, बहुत ही कमाल के आदमी हैं, है नहीं थे, मतलब अब तो उनका देहांत हो चुका है। तो श्रीधराचार्य के फॉर्मूले के बारे में मैं बात करूंगा, वहां से भी मैं आपको बताऊंगा कि इसका हल श्रीधराचार्य जी के दिए हुए फॉर्मूले से आप कैसे निकाल सकते हैं। इसके साथ ही हम अगला टॉपिक देख रहे होंगे, मूलों की प्रकृति। मूल मतलब वही जो इसका हल आएगा। हल कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी तो वो वास्तविक होता है, कभी-कभी वास्तविक नहीं होता है। तो ये सारी चीजें हम कहाँ देख रहे होंगे, मूलों की प्रकृति में। छोटा चैप्टर है, बहुत छोटा भी नहीं है, आपको भले ही दिख रहे हैं तीन टॉपिक है, लेकिन चैप्टर में बहुत कुछ है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर होने वाला है। एक बात और बता दूं, जिसको चैप्टर थ्री बहुत ही बढ़िया से आता होगा ना, उसके लिए चैप्टर फोर बहुत ही आसान होने वाला है। मतलब अगर आपने चैप्टर थ्री बहुत ही ज़बरदस्त पढ़ लिया है तो चैप्टर फोर में पचास परसेंट चीज़ें आपको पहले से ही आती हैं। जब मैं कराऊंगा तो आप देखना इस चीज़ को। ये सब करने के बाद, मतलब यहां से यहां तक हम बात कर रहे हैं कॉन्सेप्ट्स की, ये सारे कॉन्सेप्ट्स आप सीख लेंगे। इसके बाद हम ये भी बात करेंगे कि ncert के जितने भी उदाहरण हैं उनकी बात कर रहे होंगे, सारे ncert के उदाहरण करेंगे। जितनी भी प्रश्नावली है, प्रश्नावली चार दशमलव एक, चार दशमलव दो और चार दशमलव तीन, इनकी बात कर रहे होंगे। एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं आपको। प्रश्नावली चार दशमलव एक में इस तरह के सवाल आएंगे कि आप जांच कीजिए कि दिया हुआ समीकरण द्विघात समीकरण है या नहीं है। मतलब इस तरह के सवाल आपको प्रश्नावली चार दशमलव एक में देखने को मिल रहे होंगे। चार दशमलव दो की अगर मैं बात करूं तो चार दशमलव दो में आपको ये वाला टॉपिक देखने को मिलेगा, मतलब गुणनखंडों द्वारा द्विघात समीकरण का हल, और साथ साथ में चार दशमलव तीन में आपको मूलों की प्रकृति देखने को मिलेगा और कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स भी, जिसको हम इबारती प्रश्न भी बोलते हैं, वो आपको देखने को मिलेगा कहां पर, प्रश्नावली चार दशमलव तीन में। तो ये सारी चीजें आई होप कि आपको क्लियर हो चुकी होंगी। यहां से लेकर यहां तक करने के बाद हम ncert को पूरी तरह से कर चुके होंगे। इसके बाद मैं आपको कराऊंगा, आपको पता ही है, बताने की जरूरत ही नहीं है, एमसीक्यूज कराऊंगा, मतलब बहुविकल्पीय प्रश्न, क्योंकि एग्जाम में एमसीक्यूज बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गए हैं। दस से लेके अट्ठारह नंबर तक आते हैं, अलग-अलग बोर्ड की बात करूं मैं तो। तो ये एमसीक्यूज हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको हम कर रहे होंगे। एमआईक्यूज करेंगे, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, वो सब कुछ देखेंगे। और लास्ट में हम क्या कर रहे होंगे, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। तो ऐसे करके हम करने वाले हैं द्विघात समीकरण पार्ट चार। आपको बात पूरी क्लियर है, समझ में आ चुका है। एक बार स्क्रीनशॉट लेंगे जिससे कि आपको भी आइडिया लग जाए कि किस तरह से हम ये चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं।
तो आज के लिए यही था, और वीडियो खत्म करने से पहले एक छोटी और ज़रूरी बात आपके लिए। जैसा कि आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन और ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में अवेलेबल हैं। यहाँ पर cbse बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड्स भी कवर किए जाते हैं, जिसमें Delhi board, bihar board, UP board, mp board और राजस्थान बोर्ड है। इसके साथ ही आप वैदिक मैथ्स, स्पोकन इंग्लिश की कोर्स और साथ साथ क्रैश कोर्स भी देख सकते हैं। ये सारी चीज़ें बिल्कुल free of cost YouTube channel पर अवेलेबल है। इसके साथ ही आप ई नोट्स और ई बुक्स को ग्रैब करना बिल्कुल ना भूलें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और हमें अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही था। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए मैथ्स की, क्योंकि हमें लाना है बोर्ड में एक बहुत ही बेहतरीन शानदार सा नंबर। तो मिलते हैं अगली क्लास में पहले टॉपिक के साथ, द्विघात समीकरण के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।